Hey guys, welcome to a new video. आज इस वीडियो में मैं आपको Best Watercolor Paper के बारे में बताऊंगी, even best poster colour paper, इसके अनबॉक्सिंग और मैं रिव्यू करूंगी। इससे पहले मैं कौन सा पेपर यूज करती थी watercolor के लिए और पोस्टर कलर के लिए, उससे मैं इस पेपर को कंपेयर करके बताऊंगी, उसमें और इसमें क्या डिफरेंस है और उस पर कैसी पेंटिंग्स बनती थी और इस पर कैसी पेंटिंग मैं बना पाऊंगी, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। वीडियो के एंड तक जरूर बनिए रहेगा और अगर आप चैनल पर न्यू है तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। So let's get in the video.
So here our courier, और चलिए इसे अनबॉक्स करते हैं। पहले से खुला हुआ था, मैं बस इसे काटने का नाटक कर रही थी। तो ये रही हमारी शीट, और ये जो शीट है वो Canson ब्रांड की है, जैसा कि आप देख सकते हैं। 300 GSM की है ये, और 10 प्लस 4 फ्री यानी 14% एक्स्ट्रा यहाँ पे शीट्स हमें मिल जाती है। और ये शीट कोल्ड प्रेस है, जैसा कि आप देख सकते हैं। और बाकी यहाँ पर कुछ नहीं दिया गया है जो लिखा हुआ है। और यहाँ पे देख सकते हैं आप, और यहाँ पर लिखा है watercolor paper, और ये पेपर watercolor के लिए बहुत ही अच्छे हैं। तो चलिए इसके अंदर से पेपर को निकालते हैं और देखते हैं कि इस पेपर का टेक्सचर कैसा है। सो, जैसा आप देख सकते हैं कि इस पेपर का जो टेक्सचर है वो रफ सा है, और रफ टेक्सचर अच्छा रहता है watercolor या पोस्टर कलर पेंटिंग्स के लिए। और मैं आपको इसको जूम करके बताती हूँ, आप देख सकते हैं इसके अंदर कैसे ग्रेन्स है और कैसा टेक्सचर आपको आ, मिलेगा इसमें। और देख सकते हैं आप किस प्रकार का रफ टेक्सचर इसमें हमको मिलता है। एंड अब मैं आपको बताती हूँ कि इससे पहले मैं किस पेपर पर watercolor painting को बनाती थी, उसे मैं आपको शो करती हूँ, और इसमें और उसमें हमें कैसा डिफरेंस देखने को मिल जाता है तो मैं आपको शो करती हूँ। सो, आप जैसा देख सकते हैं इस पेपर पर मैंने मीराबाई चानू की ये watercolor painting को बनाया है और इसकी वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी। ये पेपर विंसन और न्यूटन का watercolor paper है, इसे मैंने अपने नियरली स्टेशनरी से बाय किया था। इस पेपर में और Canson के watercolor paper में आप डिफरेंस देख सकते हैं कि Canson का जो watercolor paper है वो आपको थोड़ा स्मूथ मिलेगा, और बाकी ये जो watercolor paper है इसमें आपको थोड़े गड्ढे गड्ढे से दिखाई दे रहे हैं।
अब मैं आपको बताऊंगी कि मैं पोस्टर कलर पेंटिंग किस पेपर पर करती थी। और तो आप ये देख सकते हैं, ये पबजी की जो ड्राइंग है इसे मैंने आइवरी पेपर पर पेंट किया है। ये पेपर स्मूथ होता है तो इस पर अच्छे से हम वाटर को अप्लाई नहीं कर पाते और अच्छे से वाटर इसमें अप्लाई नहीं हो पाता है, इसलिए हमें डार्क कलर यानी गाढ़ा कलर यहाँ पे यूज़ करना होता है। तो ये ड्राइंग तो ठीक ठाक बन गई थी, लेकिन अब मैं स्मूथ पेपर यूज़ नहीं करूँगी पोस्टर कलर पेंटिंग्स के लिए, क्योंकि इसमें अच्छे से इतना कलर हम नहीं लगा सकते हैं। लेकिन मैंने एक Watercolor paper पर भी पोस्टर कलर से पेंटिंग की है, वो भी मैं आपको बता देती हूँ। सो, जो ये स्नेक की पेंटिंग है इसे मैंने Watercolor paper पर बनाया है, जिस पर मैंने मीराबाई चानू की पेंटिंग को बनाया है। सेम उसी पेपर पर मैंने पोस्टर कलर को यूज़ किया है। तो आप देख सकते हैं कि आ, कितना अच्छा लग रहा है पोस्टर कलर, रफ पेपर पर ही बनाना चाहिए। आ, अब मैं आपको मेरी फर्स्ट पोस्टर कलर पेंटिंग को शो कर रही हूँ। ये जो काली माता की पेंटिंग है ये मेरी फेवरेट पेंटिंग है, ये मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है। और इसकी सरफेस भी देख सकते हैं स्मूथ है, जैसे इस पबजी वाले पेंटिंग की है। मतलब इसको मैंने आइवरी पेपर पर ही बनाया है और आइवरी पेपर इतने अच्छे ब्लेंड नहीं हो पाता है, जो आउटलाइन रहती है वो मिट जाती है बाद में। इसकी वीडियो आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। और ये मेरी इसलिए फेवरेट है क्योंकि इसकी क्योंकि गॉडेस मेरी फेवरेट हैं। और इसकी लॉन्ग वीडियो भी और शॉर्ट वीडियो भी आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। इसकी जो शॉर्ट वीडियो है उस पर थर्टीन के व्यूज़ हैं और जो लॉन्ग वीडियो उस पर वन पॉइंट टू या थ्री के व्यूज़ हैं। ये सारी ड्राइंग्स मैंने आपको इसलिए शो करी है ताकि आप देख सकते हैं कि इस पेपर पर अगर हम बाद में ड्राइंग बनाते हैं, पेंटिंग बनाते हैं तो उसको आ, कैसा रिजल्ट हमें देखने को मिलेगा। लेकिन जो पोस्टर कलर पेंटिंग है वो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप रफ़ पेपर पर ही बनाएं, क्योंकि स्मूथ में यहाँ पर बहुत ही डिफ़िकल्टीज यहाँ पर फेस करनी पड़ती है। और ये पेपर बहुत ही मेरे को अच्छा लगा है, लेकिन और ये पेपर बहुत बाइंग है, आप इसे ज़रूर बाई करिएगा क्योंकि बहुत ही अच्छा पेपर है ये। एंड अब आप यहाँ पे पीछे देख सकते हैं ये पेपर मेड इन फ्रांस है। A four size two one centimetre into twenty nine point seven centimetre इसकी साइज़ है। और इसके लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अगर आपको बाय करना है तो आप वहाँ पर जाके क्लिक करिए और वहाँ से आप बाय कर सकते हैं। और मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप ए फोर साइज़ की शीट को लें। ए फाइव साइज़ की शीट भी यहाँ पर अवेलेबल ले लें। ए फाइव शीट में आपको ट्वेंटी फोर शीट्स मिलेगी और ए फोर में आपको फोर्टीन शीट्स मिलेगी। जैसे हम अगर ए फोर को कट करेंगे तो हमको ट्वेंटी फोर शीट्स ए फाइव की मिल जाएगी। ए फाइव को हम ए फोर नहीं बना सकते, लेकिन ए फोर को हम ए फाइव बना सकते हैं, इसलिए आप ए फोर साइज़ की शीट्स को मैं आपको सजेस्ट करूँगी बाय करने के लिए। बाकी ये शीट्स तो मुझे काफ़ी अच्छी लगी है। नेक्स्ट मुझे कौन सी पेंटिंग बनानी चाहिए आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि मैं किसकी पेंटिंग बनाऊं। और मैं यहाँ पे पोस्टर कलर से ही बनाऊंगी अब, और Watercolor भी यूज़ करेंगे। So have a nice day, thank you so much for watching, good bye, bye bye.